असलाम लेकुम यू आर लेस्निक चू मलेक शाजाईब और आज की इस वीडियो में हम साइन नंबर्स और अंसाइन नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे तो आपको पते हैं C++ या C language में या किसी भी language में कुछ ऐसी data types होती हैं जिसके अंदर हम सिर्फ positive numbers store करवा सकते हैं उनके अंदर हम negative numbers store नहीं करवा सकते हैं और कुछ ऐसी data types होती हैं जिसके अंदर हम positive numbers भी store करवा सकते हैं तो जो ऐसी data types होती हैं जिसके अंदर हम सिर्फ और सिर्फ positive values store करवा सकते हैं उनको हम कहते हैं Unsigned data types clear और जो ऐसी data types होती हैं जिसके हम positive numbers भी store करवा सकते हैं और negative numbers भी store करवा सकते है उनको हम कहते हैं Signed data types clear इसकी मैं आपको ए MAX cenot लेता हूं suppose करते है एंतर आटाई पार यह trud सढा करते हैं daqui है यह signed भी है और unsigned भी है अब हम क्या करते हैं यहां पे इसके पीछे मैं एक keyword लिखता हूं signed का ठीक है आपको बने बताया है यहां से क्या कि जो signed होती है उसके दर positive value भी आ सकती है negative value भी आ सकती है तो देखो मैं सबसे पहले इसके अंदर positive 6 store करवा रहूं और फिर cout value कर रहूं इसको execute करते हैं एक दफ positive value भी आ जाती है negative भी आ जाती है तो देखो इसके अंदर minus 6 भी store हो रहा है इन चौर्ट मैंने आपको यह दिखाया कि positive 6 भी आ रहा है negative 6 भी आ रहा है positive value भी आ रहे है और negative value भी store हो रही है signed integer के अंदर ठीक है अब अगर मैं यहां से इसको कर दा हूं unsigned और यहां से सबसे पह value unsigned data types अब हम क्या करेंगे इसके अंदर यहां पर minus लगाता हूं minus negative value unsigned integer के अंदर मैं store करवा रहा हूं execute करके देखते हैं और यह आप देखो minus 6 तो यहां पर नहीं आया इसने value change कर दिया पता नहीं कौन जा नंबर बांगे तो minus 6 इसके अंदर store नहीं हुआ उसकी क्या reason है क् unsigned data type थी clear और unsigned के अंदर सिरफ positive values उटकर आ सकते हैं बात समझा तो just मैंने आपको यह बात समझाने के लिए कि जो unsigned होती है उसके अंदर सिरफ positive values आ सकती है negative नहीं आ सकती और जो signed होती है उसके पॉजिटीव भी आ जाती है negative भी आ जाती है इसलिए मैंने आपको program करके तो computer में देखो अभी हमने 6 के लिए किया न तो हम क्या करते हैं यहां पर 6 को binary में represent करते हैं क्योंकि आपको पता है जो भी numbers होते हैं computer के अंदर वो binary language में represent होते है binary numbers होते हैं 6 की अगर हम binary करें तो क्या बनती है 0 0 0 0 और फिर 0 1 1 0 तो 6 number की binary यह बनती है हमारे पास अभी हम suppose करते हैं कि तो सबसे पहले हम sign number को करें तो number positive 6 भी हो सकता है sign में negative 6 भी हो सकता है अब 6 की binary तो हमने पढ़ी है लेकिन computer को कैसे पता चलेगा कि यह number यह तो 6 की binary लिखी वी है क्या यह positive 6 है यह negative 6 है तो computer को तो नहीं पता चलेगा इसलिए sign numbers positive भी होते हैं negative भी होते हैं तो हम यह कर लेते हैं कि यह last वाली bit होती है यह left most bit इसको हम sign के लिए use करते हैं और यह जो बाकी बाद जाता है यह बाकी number इसको हम as a binary numbers चोड़ कराते हैं 20 ठीक है as a हम समझते हैं कि यह हमारा क्या है binary number है बाद समझा गी और इसको हम कहते हैं कि यह हमारी क्या है sign bit है अब हमें कैसे पता चलता है कि यह positive number है यह negative number है तो यह sign bit है जो left most bit होती है अगर तो ह हम कहते हैं कि यह 0 है हम कहते हैं कि यह क्या है पॉजिटिव नंबर है और अगर हम कहते हैं कि यह 1 है तो हम कहते हैं कि यह नेगिटिव नंबर है बात समझ आ गई तो आब अगर आप से मैं कहूँ कि positive 6 की binary लिखके दिखाओ sign में, तो आप कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो आप बिलकुल आप ऐसे लिख सकते हो, आप यहाँ पर लिखो गे positive 6, और यहाँ पर लिखोगे-6, ठीक है, एक दफार हम इस उपर से binary लिखते हैं, यह आगी, ह यहां पे आप 0 लगा दोगे sign bit को, ठीक है, एक मिनट, तो यह हमने क्या किया है, यहां पे 0 लगा दिया, क्योंकि positive, 0 के लिए positive होती है sign bit, और अब negative है, अगर negative number है, तो यहां पे आपने 1 लगा देना है, तो यह 1 क्या शोकर है, कि यह negative 6 है, और 0 क्या शोकर है, यह positive 6 है, बात समझ आगी, अब अगर हम बात करें unsigned number की, तो unsigned number का आपको मैंने बताया, यह क्या होते हैं, positive numbers होते हैं, तो positive numbers होते हैं, जब हमें पता है कि number ही positive है, तो फिर sign bit रखने का फाइदा, sign bit तो इसलिए थी, वो यह बताती थी, कि number positive है या negative है, जब number ही positive है, तो फिर sign bit नहीं रखेंगे हम, फिर हम जा करते हैं, इसमें, as it is, पूरे का पूरा number ही हमें पता होता है positive number है, ठीक है, अगर इसके अंदर हम 6 की binary बनाएं, तो क्या बनेगी 0, 0, 0, 0, और फिर 0, 1, 1, 0, ठीक है, तो इस तरह करके इसकी binary बनेगी, इसमें कोई sign bit नहीं होती, इसमें हमेशे number positive होता है, यह हमें पता होता है, तो फिर हम यह कह सकते हैं, कि 8 bit का जो unsign number होता है, उसके अंदर पूरा 8 bits का magnitude होता है, और जो sign 8 bits का number होता है, उसके अंदर 7 bits का क्या होता है, binary number होता है, और 1 bit का sign bit होता है, ठीक है, वो हमें यह बताता है, कि positive है, number यह negative है, तो यहाँ पे आपका यह topic clear हो गया है, लेकिन numbers दे रहे होते हैं, हम variables यूज कर रहे होते हैं, तो हमने तो कभी भी ने लिखा sign, यह कभी भी unsign ने लिखा, जैसे कि यह देखो, मैंने यहाँ पे sign लिखा है, आप तो क्या करते हो, इसी तरह लिखते हो, int value is equals to minus, इस तरह करके values के अंदर store कर वा लेते हो, int करके variable declare कर वा ल sign लिखो कि ना भी skinner सिर्फ positive value ही आ सकती है, ठीक है, अब मैं यहाँ से unsign मिटाता हूँ, तो यह भी कौन सा number है, यह signed number है, skinner positive भी आ सकती है, negative भी आ सकती है, clear, okay, तो यहाँ पे आपका यह topic almost cover हो गया है, लेकिन last एक चीज आपको बताना चाहता हूँ, वो यह कि जो sign data types होत है, can store half the maximum value, इसका क्या मतलब है, इसका यह मतलब है, कि देखो, unsign में आपको बता है, सारे numbers positive होते हैं, तो 8 की 8 bits number को represent करने के लिए use होती है, जब 8 की 8 bits में हम 0 डालते हैं, तो हमें minimum number क्या मिलता है, 0 मिलता है, और 8 की 8 bits को जब हम 1 करते हैं, तो maximum जो number मिलता है, 255, बात तो अगर आप decimal में convert करो, तो 255 बनता है, तो maximum number 255 हो सकता है, अब जब हम आते हैं, sign के अंदर, तो इसके अंदर आपको बता है, 1 bit किसलिए use होती है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 bits use होती है, number के लिए, और 1 जो bit होती है, वो किसलिए use होती है, वो sign के ल 1 लिखता हूँ, तो यह minus 128 बनता है, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे 0 लिखता हूँ, ठीक है, तो यह क्या बनता है, plus 127 बनता है, ठीक है, यहाँ पे आप 7 bits use हो रही है, number को show करने के लिए, इसलिए, यह जो full था न, 8 bits का 255, इसका half value हम sign के इंदर store कर वा सकते हैं, बात मैंने आपको बता दिये, क्योंकि यहाँ पे 8 bits use होती थी, number को बनाने के लिए, और यहाँ पे 7 bits हो रही है, एक sign bit use हो रही है, ठीक है, तो DLD का यह topic था, I hope आपको समझ आई होगी, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई confusion आप comment करके पूछ सकते हैं, हमारा Facebook के group है, Facebook पे page है, आ इसके link से description में है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्ला हाफिज